दोस्तों, भारत साल 2022-23 के लिए G-20 की अध्यक्षता कर रहा है। ऐसे में साल 2023 में देश की राजधानी में G-20 देशों के साथ ही कार्यक्रम आयोजित होंगे और इस कारण राजधानी में लगातार विकास किया जा रहा है। देश की राजधानी दिल्ली में सरकार अच्छे इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम कर रही है ताकि ग्लोबल लेवल पर भारत का दमखम दिखे। आपको बता दें कि राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में कई विकास परियोजनाओं पर काम हो रहा है और इनके पूरे होते ही दिल्ली का लुक एकदम बदल जाएगा। दिल्ली में दो बड़े व्यावसायिक केंद्र बनाए जा रहे हैं। इन केंद्रों पर साल 2023 से कॉमर्शियल मेले और सम्मेलन आयोजित किए जाएंगे। वहीं द्वारका में India International Convention and Expo Centre की नींव केंद्र सरकार ने रखी थी और फिलहाल ये निर्माण चल रहा है। ये सेंटर 89 हेक्टेयर में बन रहा है और ये ऐसा सेंटर होगा जहां सभी सुविधाएं जैसे ऑडिटोरियम, पांच सितारा होटल, ये सब एक ही छत के नीचे होंगे। Airport, Dwarka express, Delhi metro और अर्बन एक्सटेंशन रोड को भी एक्सपो सेंटर से जोड़ा जा रहा है। अनुमान है कि अगले साल अप्रैल तक इस सेंटर का ज़्यादातर हिस्सा ऑपरेशनल होगा। दिल्ली के प्रगति मैदान में international exhibition cum convention centre का निर्माण भी पिछले चार सालों में हो रहा है। एग्जीबिशन सेंटर तैयार है। ऑडिटोरियम व कन्वेंशन सेंटर का काम मार्च 2023 तक पूरा कर लिया जाएगा। इस सेंटर में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के कार्यक्रम का आयोजन होगा। सरकार इसके निर्माण पर करीब सवा दो हजार करोड़ रुपए खर्च कर रही है। सरकार दिल्ली में यातायात को लेकर भी कई प्रोजेक्ट्स पर काम कर रही है ताकि राजधानी में परिवहन की बेहतर सुविधा हो। खासकर दिल्ली एयरपोर्ट से आवागमन को आसान करने में जोर दिया जा रहा है। दिल्ली एयरपोर्ट पर स्पाइनल रोड के बीच में टैक्सीवे बनाया जा रहा है जो अगले साल तक शुरू होगा। इसके अलावा Delhi International Airport Limited company DIAL ने टर्मिनल थ्री पर चौथा रनवे तैयार किया है। हालांकि इस पर विमान के टेक ऑफ और लैंडिंग की परमिशन। इसके अलावा Delhi International Airport Limited company DIAL ने टर्मिनल थ्री पर चौथे रनवे को तैयार किया है। हालांकि इस पर विमान के टेक ऑफ और लैंडिंग की परमिशन प्रशासन से नहीं मिली है। इसके खुलते ही एयरपोर्ट पर लंबी लाइनों से निजात मिलेगी। आपको बता दें कि दिल्ली एयरपोर्ट की टर्मिनल एक को भी अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस किया जा रहा है। साल 2023 तक इस टर्मिनल पर यात्रियों को टर्मिनल थ्री जैसी सुविधाएं मिलने लगेगी। इससे टर्मिनल थ्री पर मौजूद यात्रियों का बोझ भी कम होगा। एयरपोर्ट के साथ साथ नई दिल्ली रेलवे स्टेशन का भी पुनर्निर्माण होना है। ये काम साल 2023 में शुरू हो सकता है। बताया जा रहा है कि इस रेलवे स्टेशन को एयरपोर्ट की तर्ज पर बनाने की योजना है। इसके अलावा गाजियाबाद, फरीदाबाद, बिजवासन, होलम्बी कला, दिल्ली कैंट, सफदरजंग आदि रेलवे स्टेशनों का भी पुनर्विकास होगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Janta Ki Awaz.
Janta Ki Awaz यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं।